भगवान श्री कृष्ण का नाम लेते ही हमारे सामने sarvadaman D Banerjee जी का चेहरा आ जाता है। जो लोग नब्बे के दशक के हैं उनको याद होगा कि हर संडे की सुबह नौ बजते ही सड़कों में सन्नाटा छा जाता था और सब लोग टीवी के सामने हाथ जोड़कर बैठ जाते थे। कई लोग तो टीवी के आगे अगरबत्ती भी जलाते थे। उस सीरियल में कृष्ण का रोल करने वाले sarvadaman D Banerjee दर्शकों के दिलो दिमाग में ऐसे घर कर चुके थे कि पूजा करते वक्त आंखें बंद करने पर भी लोगों को वही दिखाई देते थे। सीरियल में वो श्री कृष्ण की मंद मंद मुस्कान को आज भी कोई भूल नहीं पाया है और श्री कृष्ण सीरियल के रीटेलीकास्ट होने से फिर से वो पुरानी यादें ताज़ा हो गई हैं। तो आज हम बात करने वाले हैं sarvadaman D Banerjee और उनकी फैमिली के बारे में। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मीतू आपके साथ और आप देख रहे हैं meetutalks. sarvadaman D Banerjee जी का जन्म रविवार 14 मार्च 1965 मगरवाला जिला उन्नाव उत्तर प्रदेश में हुआ था। वह एक बंगाली हिंदू ब्राह्मण परिवार से हैं। इनके पिता का नाम श्री टीपी बनर्जी था, जो अपने समय के ख्याति प्राप्त सर्जन थे। इनकी दो बड़ी बहनें भी हैं, रूपाली और नवनीता। इनकी प्रारंभिक शिक्षा सेंट एलाइसियस स्कूल कानपुर में हुई। जब वो नाइन्थ और टेंथ क्लास में थे तभी उन्होंने तय कर लिया था कि वो अभिनेता बनेंगे और उनको ये पता था कि वो स्वामी विवेकानंद का रोल करेंगे। इनका मन बचपन से ही अध्यात्म की ओर लगता था, इसलिए इन्होंने अपने दैनिक जीवन में योग और ध्यान को भी शामिल किया था। पाँच वर्ष की उम्र तक ये बोलते नहीं थे तो लोग समझते थे कि ये गूंगा है। अपनी प्रारंभिक शिक्षा पूरी करने के बाद ये पुणे चले गए और वहां जाकर इन्होंने the film and television institute of India Pune से ग्रेजुएशन किया। वहां से निकलते ही उन्होंने जीवी अय्यर द्वारा निर्देशित संस्कृत भाषा की फिल्म आदि शंकराचार्य से अपने अभिनय की शुरुआत की। sarvadaman D Banerjee एक भारतीय फिल्म और टेलीविजन अभिनेता हैं, जिन्हें हिंदी सिनेमा, बंगाली सिनेमा और तेलुगु सिनेमा में उनके कार्यों के लिए जाना जाता है। sarvadaman जी रामानंद सागर की सीरियल श्री कृष्णा, जो कि 1993 में आया था, में कृष्ण का किरदार निभाने के लिए जाने जाते हैं। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि sarvadaman D Banerjee जी की Height 6 फीट है और ये 2020 में 55 साल के हो चुके हैं। इनकी शादी पहले सुनीता से हुई थी, जो पेशे से मुंबई की एक डॉक्टर हैं। इन दोनों की एक बेटी भी है। यह शादी 14 साल तक चली और इसके बाद दोनों ने अपनी इच्छा से एक दूसरे से दूरी बना ली और अलग हो गए। उनकी बेटी आलिका बनर्जी अपनी मां सुनीता बनर्जी के साथ ही रहीं। सुनीता बनर्जी ने अपनी दूसरी शादी संजीव वाधवानी से की है, जो पूर्व गीतकार और संगीतकार भी हैं। उनकी बेटी आलिका बनर्जी भी एक डॉक्टर हैं, जिनकी शादी सन 2015 में डीजे चेतस शाह से हुई है।
आपको बता दें कि कई फिल्में और टीवी शोज करने के बाद अब वो पहाड़ की वादियों के बीच उत्तराखंड के ऋषिकेश चले गए हैं। वहां वह अपना खुद का मेडिटेशन सेंटर चलाते हैं, जहां विदेशों से भी लोग उनके यहाँ ध्यान सीखने आते हैं। sarvadaman जी ने एक इंटरव्यू में बताया था कि मैंने krishna करते वक्त ही फैसला कर लिया था कि मैं 45 से 47 साल की उम्र तक ही काम करूंगा। उन्होंने आगे कहा कि ग्लैमर वाली दुनिया में ग्लैमर है ही नहीं, वो तो देखने वालों के लिए है। उन्होंने कहा कि मैंने सोचा क्यों ना कुछ अलग किया जाए, फिर मुझे मेडिटेशन मिल गया और मैं अब पिछले 20-25 सालों से वही कर रहा हूँ। उन्होंने अपनी नज़दीकी दोस्त अलंकृता बनर्जी द्वारा स्थापित पंख नामक एक एनजीओ का भी समर्थन करते हैं। अलंकृता बनर्जी ने पंख नामक स्कूल की स्थापना 2 जनवरी 2013 को की थी, जिसके द्वारा वो लगभग 200 बच्चों की पढ़ाई लिखाई का ध्यान रखती हैं और 50 ग्रामीण और गरीब महिलाओं को ढंग की जिंदगी बिताने लायक बनाने के लिए काम की ट्रेनिंग भी दे रही हैं। sarvadaman D Banerjee इसमें उनकी पूरी मदद करते हैं और अलंकृता बनर्जी भी उन्हें ऋषिकेश में अपना ध्यान केंद्र चलाने में सहायता करती हैं। आपको शायद पता ना हो कि bollywood के मशहूर अभिनेत्री काजोल उनकी भतीजी हैं और तनुजा इनकी भाभी। sarvadaman D Banerjee जी के पसंदीदा अभिनेता राजेश खन्ना जी हैं। इनके दार्शनिक जो हैं वो रविंद्रनाथ टैगोर जी हैं। इनको खेल में क्रिकेट बहुत पसंद है और क्रिकेटर में सचिन तेंदुलकर। जगह में इनको ऋषिकेश बहुत पसंद है और ये पेय पदार्थ में नींबू अदरक का शरबत शहद डालकर पीते हैं। sarvadaman जी का प्रकृति से बहुत लगाव है और वह अक्सर ट्रैकिंग और हाइकिंग टूर पर जाते रहते हैं। उन्हें सोलो ड्राइविंग करना बहुत पसंद है, इसलिए वो लॉन्ग ड्राइव पर भी जाया करते हैं। sarvadaman जी जानवरों से बहुत प्यार करते हैं, खासकर डॉग्स से, तथा उन्हें वृक्षारोपण में भी बहुत रुचि है। वो पेड़ अपने हाथों से लगाते हैं और वह जिम में भी घंटों बिताना पसंद करते हैं। sarvadaman D Banerjee अक्सर देहरादून आते जाते रहते हैं, जहां उनका एक घर भी है। तो दोस्तों, आपको वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और sarvadaman जी के बारे में और भी जानकारी के लिए हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें। जल्द ही मैं एक और वीडियो उनके ऊपर लेकर आने वाली हूँ। तो मिलते हैं फिर एक इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।